Hello friends, welcome to AD helpline. आज के वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, अगर आपके पास बॉश कंपनी का कोई भी Front load washing machine है तो उसमें आप कौन सा Dust cover यूज़ कर सकते हैं। देखिए, ये जो Dust cover है इसे मैंने ऑनलाइन परचेस किया था अमेज़न से, और ये बॉश कंपनी की तरफ से ही original एक प्रोडक्ट है। यहाँ पे देख सकते हैं बॉश का ब्रांडिंग है, और यहाँ पे आप इसका प्राइस भी देख सकते हैं। और इसका जो डायमेंशन है वो है sixty into sixty into eighty two centimetre. ये Front load washing machine के लिए है और इसका कलर है ब्लू, और एक आता है ग्रे कलर में। मैंने ब्लू वाला ही परचेस किया है। और अगर आपके पास टॉप लोड washing machine है बॉश का तो उसमें भी टॉप लोड कैटेगरी में दो Dust cover आता है, उसमें भी एक है ब्लू कलर में और एक है ग्रे कलर में। आप देख सकते हैं इसका जो स्पेशल फीचर्स है वो ये है dust cover for washing machine design specially for India. ये कवर आपका अप्लायंस को डस्ट और ह्यूमिडिटी से सेफ रखेगा और इसमें कोई स्क्रैच या स्टेन नहीं लगने देगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए, हो सकता है आपने आपका washing machine के लिए अप्रॉक्सीमेटली थर्टी थाउजेंड तक स्पेंड कर दिया है, तो इस मशीन के लिए जो एक्सेसरीज लेना है आपको वो भी अच्छी क्वालिटी का ही ले, तो ही आपका मशीन ज़्यादा दिन तक सही कंडीशन में रहेगा। और यहाँ पे बॉश का जो लोगो है वो एम्ब्रॉयडरी करके किया गया है, ये कोई फेक प्रोडक्ट नहीं है। और यहाँ पे इसका मैन्युफैक्चरिंग ईयर है ट्वेंटी ट्वेंटी, और उसका बैक साइड में यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है, जैसे कि आप इस कवर को वॉश कर सकते हैं लेकिन ठंडे पानी से वॉश करें, और जब मशीन को आप चलाए तब इस कवर को हटा के मशीन को रन कीजिए, बाद में काम हो जाने के बाद फिर से ये कवर को लगा दे। और ये है कवर का बैक साइड, और ये जो बैक साइड है ये टोटल तीन पार्ट में डिवाइडेड है, और ये तीनों पार्ट आपस में वेलक्रो की मदद से चिपकाया गया है। ये इसलिए किया गया है क्योंकि इसमें से आप जो इनलेट पाइप, आउट, आउटलेट पाइप या इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन का जो वायर है इससे निकल सकते हैं। ये देखिए, हर एक साइड में चार चार वेलक्रो के पीसेस लगाए गए हैं। मार्केट में सस्ता वाला भी बहुत सारे Dust cover मिलता है, लेकिन वो एक्यूरेटली तो फिट नहीं होता और उसका क्वालिटी भी उतना अच्छा नहीं है।
देखिए, आपने यहाँ पे जो इसका आवाज़ सुना उससे ही अंदाज़ा लगा सकते हैं इसका मटेरियल कितना अच्छा है। और इस Dust Cover का जो कलर है ब्लू या नेवी ब्लू, ये भी बहुत अच्छा लगेगा आपका जो मशीन है उस पर। और अगर आप चाहे तो ग्रे कलर में जो आता है वो भी ले सकते हैं। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। देखिए, ये है हमारा जो कवर है उसका फ्रंट साइड। और जो फ्रंट साइड देख सकते हैं आप, इसमें दोनों तरफ जिपर की मदद से आप इसे खोल सकते हैं जब मशीन को यूज़ करना है। और यूज़ हो जाने के बाद ये जिपर को आप बंद कर सकते हैं, तो मशीन आपका प्रोटेक्टेड रहेगा। और यूज़ करने के टाइम जो फ्रंट साइड का पार्ट है आप उसे ऐसे उठा के मशीन के ऊपर रख सकते हैं। फ्रंट साइड के बाद आप इसका जो लेफ्ट या राइट साइड है वहाँ पे देख सकते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, एकदम प्लेन है। अब ये देखिए, यह है इसका बैक साइड। मैंने पहले आपको बताया ये टोटल तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। और यहाँ पे दोनों साइड का जो पार्ट है वो मिडिल वाला पार्ट से वेलक्रो के मदद से चिपकाया गया है। और इससे जो आपको गैप मिलता है, इससे आप आराम से जो इनलेट और आउटलेट पाइप है या इलेक्ट्रिक वायर है इसे आराम से निकाल सकते हैं। ये है और एक साइड का पार्ट, और ये वापस फिर से आपको फ्रंट साइड का व्यू दिखा रहा हूँ। चलिए अब मशीन को इस Dust Cover के मदद से कवर कर देते हैं। इसे लगाना बहुत ही आसान है, जस्ट आपको फ्रंट साइड का पार्ट सामने रख के इसे ऊपर से ऐसे डाल देना है। और जब मशीन यूज़ में नहीं होगा तब आप इस जीपर को बंद ही रखें। और जब यूज़ करना है तो दोनों तरफ से जीपर को खोल के इसे ऐसे ऊपर उठा दे। चलिए आप मशीन के बैक साइड में इस कवर को कैसे फिट करते हैं यह दिखा देता हूँ। यह है इसका वाटर इनलेट, यह है वाटर आउटलेट, और नीचे की तरफ यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो इलेक्ट्रिक कनेक्शन का वायर है। आपको पहले जो मिडिल पार्ट है बैक साइड का उसे ऐसे इन कनेक्शंस के अंदर से ऐसे निकालना पड़ेगा। उसके बाद जो दोनों साइड का जो पार्ट है उसे आप वेलक्रो के मदद से चिपका दीजिए, लेकिन जो कनेक्शन वाला पाइप है उसे सही पोजीशन में रख कर ही आप वेलक्रो के मदद से इसे चिपका दीजिए।
देखिए ये सेटिंग तो हो गया। आप देखते हैं पूरी तरह इसे सेट करने के बाद ये कैसा दिखता है। और ये कवर इस मशीन का पूरा जो लेंथ है उसे कवर कर देगा, लेकिन नीचे वो देख सकते हैं आप, वो है मशीन का स्टैंड। और आपका जो Bosch washing machine है इसके लिए और क्या क्या एक्सेसरीज आपको परचेस करना पड़ेगा, इस रिलेटेड एक वीडियो ऑलरेडी चैनल में है, उसका लिंक आई बटन में आप देख सकते हैं। और अगर आपको ये कवर अच्छा लगा तो आप इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। इसे परचेस करने का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में रहेगा।